Hello everyone and welcome to our YouTube channel. कैसे हो सभी विद फ्रेश ब्रेन्स पूरे जोश के साथ वेलकम बैक। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि लंबी उम्र सोचने में भी अभी तो ऐसा लगता है कि लंबी उम्र कितनी होती होगी। पहले के समय पे लोग कोई सौ साल के भी ऊपर जी लेते थे, पर अब सौ साल तो छोड़ो, अस्सी साल की उम्र सोचकर ही बहुत अजीब लगने लगता है। अस्सी साल की उम्र भी बहुत मुश्किल से लोगों को मिलती है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारे खाने पीने के अंदर जो है वो केमिकल भरा हुआ है। कोई भी चीज़ जो हम खाते हैं वो हंड्रेड परसेंट प्योर है, शुद्ध है, हम ऐसा नहीं कह सकते। हमारे खाने पीने की वजह से, हमारे डेली रूटीन की वजह से हमारी जो ज़िंदगी है ना उसके दिन कम होते जा रहे हैं। जब जहाँ हम कोई सौ साल रह पाते थे वो अभी अस्सी साल, सत्तर साल मुश्किल से निकाल पाते हैं। तो ऐसा इसलिए होता है कि जो चीज़ हम खाते हैं, पीते हैं, पानी पीते हैं या फिर ये जो भी चीज़ें हम लोग ग्रहण करते हैं ना, उनके अंदर मिली हुई चीज़ें, मिलावट जो है केमिकल, तो ये केमिकल जो है हमारे शरीर को ख़त्म कर दे रहा है। तो अब सोचने वाली बात ये है कि घर का खाना खाते हैं तो घर के खाने के अंदर कौन से केमिकल मिले हुए आ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ जो है कड़ी टू कड़ी जोड़कर बताने के लिए मैं आज की ये क्लास लेके आई हूँ। पूरी क्लास देखना, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है ये क्लास। और लास्ट में आपको ये भी पता चल जाएगा कि हम जो घर पे बना खाना खा रहे हैं उससे भी हमें खतरा कैसे है, तो खतरा कैसे टालना है, कम कैसे करना है, वो भी चीज़ आपको पता चल जाएगी। तो देखिए, सबसे पहले है soil pollution. सॉइल का मतलब होता है मृदा, मिट्टी। मिट्टी के अंदर जहाँ हम पौधे उगाते हैं, पौधे हैं, पौधों के अंदर जब पौधे उगाए जाते हैं तब उनके अंदर कोई मुश्किल से या फिर कोई भी तरह की कमी देखी जाए तो उसके अंदर जल्दी से जल्दी पेस्टिसाइड्स डाले जाते हैं, उनको फर्टिलाइज़र्स दिए जाते हैं। सॉइल जो है वो पहले ही परफेक्ट है, पर अपनी ये जो ज़्यादा ही ये जो ज़्यादा की अपेक्षा होती है, कुछ ज़्यादा पाने की जो लालच होता है, जहाँ हमें एक फल मिल रहा होता है वहाँ इंजेक्शन ठोक ठोक के उस पौधे को मजबूर किया जाता है कि उस पौधे से चार फल लिए जाए। तो ये तरह की जो मन का लालच जो है या फिर कुछ भी हम कह सकते हैं, जो हम केमिकल्स दे रहे हैं पौधे को, नेचुरल बिहेवियर तो ये था उस पौधे का कि वो एक फल दे और वो एक फल दे भी रहा है, उसमें संतुष्टि होनी चाहिए। फिर जो लालच है उसे केमिकल दिया जा रहा है, उसके ऊपर पेस्टिसाइड्स डाले जा रहे हैं, कोई रोग नहीं है फिर भी पहले ही तैयारी कर दी जा रही है कि ये रोग इसको ना लग सके, तो वो चीज़ जो है वो गलती है। तो उससे क्या होगा, वो पौधा जो है उसके अंदर एक्स्ट्रा केमिकल भर जाएंगे, केमिकल भर जाएंगे, मजबूरी की वजह से एक की बजाय उसे चार फल देने पड़ेंगे। पर फल कौन से वाले काम के होंगे? एक पौधा तो ऐसे है जो नेचुरली एक फल दे रहा है और दूसरा है कि मजबूरन चार फल दे रहा है। तो सबसे ज़्यादा हेल्दी होगा वो एक फल वाला पौधा, सबसे ज़्यादा जो न्यूट्रिशियस होगा, उसके अंदर महत्वपूर्ण पोषक तत्व जो होंगे वो एक पौधे, एक फल के अंदर वाले पौधे के अंदर होंगे।
जो दूसरा वाला जो मजबूरी में दे रहा है तो वो आधा कट कट करके दे रहा है, उसके अंदर आधा तो केमिकल भरा होगा और आधा तो भरा होगा कुछ मुश्किल से कोई न्यूट्रिशन या मिनरल मिले होंगे। तो देखने वाली बात यही है कि हम इंसान जो है वो एक तरह से soil pollution कर रहे हैं। जो मिट्टी है, अच्छा ग्राउंड दिख रहा है, उसके अंदर वो हज़ारों तरह के केमिकल डाल देते हैं, वहाँ फैक्ट्रियाँ उगा लेते हैं, फैक्ट्रियाँ बना लेते हैं, फैक्ट्रियाँ बना लेते हैं और फैक्ट्री के बाजू में कोई लंबी लंबी ऐसी स्ट्रीम्स निकालते हैं, वाटर स्ट्रीम्स, वाटर रिसोर्स बनाते हैं वहाँ से, और वो वाटर रिसोर्सेज जो है वो पानी के स्रोत जा जा के ओशंस में मिलते हैं, बड़े बड़े महासागरों में, महाद्वीप में मिलते हैं। और वहाँ जाके क्या होता है, ये फैक्ट्री जो है वो इतना सारा गंदगी वाला, केमिकल वाला जो स्मोक होता है वो इतनी तरह से पानी के अंदर छोड़ देते हैं और वो आकर वो महासागरों में, महाद्वीप वहाँ पे मिल जाता है। हो गया water pollution, हो गया वाटर सॉल्यूशन। ये soil pollution भी हो गया, एक water pollution भी हो गया। दो तरह के pollution ही थे जो हमें आगे इतनी लंबी और खूबसूरत ज़िंदगी को जीने में रुकावट ला रहे हैं, हमें जीने नहीं दे रहे हैं। हमारी उम्र जो है वो घटती जा रही है हमारे खान पान की वजह से। अब यही बताया था मैंने कि जो खाना पौधा है, हम पौधे से खाना लेते हैं, पौधे से खाना लेते हैं, we are all depending on the plants. जो पौधे हैं उसको ही हम प्रोड्यूसर मान रहे थे, जो सारे कंज्यूमर है, जो सभी इन पे डिपेंड कर रहे हैं। हम हमारे प्रोड्यूसर्स तो प्लांट ही हो गए, वो प्लांट ही केमिकल वाला है, हम सभी निर्भर ही पौधों पर हो रहे हैं, तो हम तो इनडायरेक्टली केमिकल ही खा रहे हैं। आज के दिन ऐसा एक भी पौधा नहीं है जो फ्रेशली एकदम नेचुरल तरह से विकास हुआ हो उसका या फिर डेवलपमेंट हुआ हो उसकी बॉडी में। हर एक पौधे के अंदर फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स दिए जाते हैं, इसके अंदर किसी चीज़ की कमी रह गई है तो इसके लिए भी केमिकल वाला वो इंजेक्शन ठूसो, ये करो वो करो। इस सब चीज़ में वो पौधा जो है वो अपनी असली ज़िंदगी खो रहा है और वो बस एक दिखावटी जो ज़िंदगी है वो जी रहा है। पौधा तो जी रहा है एक तरह से, हम भी वही कर रहे हैं, हम वो दिखावटी पौधे के ऊपर निर्भर कर रहे हैं, वो कचरा वाला जो है वही खा रहे हैं इनडायरेक्ट तरीके से, केमिकल वाला खाना खा खा के हम इतने बड़े हो रहे हैं, जो हमारी ज़िंदगियों को एकदम घटा के बहुत कम बना दे रहा है। तो ये थोड़ी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमारी लाइफ में हमें ध्यान रखनी चाहिए। तो जो फार्मर्स हैं वो अपना काम कर रहे हैं, पर उनसे एक छोटी सी गलती ये हो रही है कि पौधे में थोड़ी सी कमी देखी नहीं कि उनको केमिकल दे देना, फर्टिलाइज़र दे देना, ये सारी चीज़ गलत होती है। तो उस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखा जाए। soil pollution को, water pollution को, जो हम पानी पी रहे हैं उसके अंदर भी हज़ारों तरह की केमिकल मिले हुए आते हैं। आजकल के टाइम पे कोई भी चीज़ प्योर नहीं है, तो पानी को भी उबाल कर पिया जाए। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो हमारी सेहत को ठीक बना सकती है। soil pollution को दूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा प्लास्टिक यूज़ करना, ये सारी चीज़ें हमारे लाइफ में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करती हैं। तो बस यही कहना चाहती हूँ इस क्लास के थ्रू कि जहाँ पे भी pollution होता हुआ दिख रहा है आपको, प्रदूषण होता हुआ दिख रहा है, हमें रोकने की कोशिश करनी चाहिए, हमारी ज़िंदगी का सवाल है। तो वीडियो कैसी लगी मुझे बताना ज़रूर, कोई डाउट लगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछना। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Bye and have a great day.